नमस्कार आप देख रहे हैं फिल्मी बीट और मैं हूँ आपके साथ रेनु माथर सुशान सिंग राशपूत केस अभी तक रहसे मई बना हुआ है 14 जून को सुशान सिंग राशपूत अपने घर में इम्रत पाई गए थे सुशान केस में आक्टर की फामिली ने रिया चकरवर्ती पर गमभीर आरोप लगाई थे और उन्हें मुखे आरोपी बनाया था आपको बता दे कि रिया चकरवर्ती फिलाल ड्रॉक्स केस को ले कर जेल में बंद है रिया चकरवर्ती को लेकर बॉलिवुट भी दो गुटों में बटा हुआ नजर आया है रिया चकरवर्ती पर फैली संसनी को दे कहीं फिल्मेकर्स रिया पर बायोपिक बनाने की सोच रहे है जी हाँ दोस्तो रिया चकरवर्ती को लेकर बायोपिक बनाने की तैयारी चल रही है ऐसी खबरे आ रही है आपको बता दे कि रिपोर्ट के मुताबिक सुशान केस को नाशनल ही नहीं इंटरनाशनल कवरेज भी मिल रही है कई फिल्मेकर सुशान सिंग राशपूत की गल्फरिंड रिया चकरवर्ती की जिंदगी पर फिल्म बनाना चाहते है वहीं आक्टर्स को लेकर एक डॉक्यमेंटरी बनाने की भी बास सामने आई है मूवी और डॉक्यमेंटरी के अलावा एक पबलिशिंग हाउस रिया पर किताब लिखने की भी चापने की प्लानिंग में है अभी तो पबलिशिंग हाउस ये उबीद कर रहा है कि रिया चकरवर्ती अपनी तरफ की कहानी बताते हुए एक तरफ किताब लिखे जाने पर उसे पबलिश कर सके जी है दोस्तो रिया चकरवर्ती नाश्नल ही नहीं इंटरनाशनल लेवल पर भी अच्छी खासी लोक्रिया हो गई है जिसको लेकर रिया चकरवर्ती को लेकर बायोपिक बनाने की खबरेस सामने आ रही है आपको बता दे कि रिया के जिंदगी पर बायोपिक बनाने वाले फिल्मेकर में कही ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि रिया चकरवर्थी पर वो फिल्म बनाए इससे पहले सुशान सिंग राशपूत को लेकर भी कई मेकर्स फिल्म बनाने की प्लानिंग में हैं आप देखना होगा कि सुशान तो रिया में से किस पर पहले फिल्म देखने को मिलती है रिया चकरवर्ती की बात करें तो वो 8 सितंबर को गरफतार की गई थी फिर उन्हें 14 दिन की नियाय कस्टेडी में भेज दिया गया था इसके बाद कोट ने फिर सेरिया की कस्टेडी 6 अक्तूबर तक बढ़ा दी है रिया चकरवर्ती के लावा उनका भाई शोविक 20 सलाखों के पेचे है बॉलिवुट से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें ये फिल्म बीट